हेलो हाँ दोस्तों, फिर आपका स्वागत हमारे चैनल GS STUDY 94 में। दोस्तों आज के news में बहुत ज़्यादा कुछ खास नहीं है, पर दोस्तों कुछ है जिसे हम बताना चाहेंगे। जैसा कि ये है भारत के तेवर देख फ़लस्तीन ने पाक से बुलाया राजदूत। तो दोस्तों जो हाफिज़ सईद है, जिस जो मोस्ट वांटेड माना जाता है और जिसका मुंबई जैसे बम ब्लास्ट में भी नाम आया है और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जो है उसे दोषी भी ठहरा चुकी है। यहाँ तक कि अमेरिका जैसा देश उसके सिर पे कई करोड़ का इनाम भी रखा है। ऐसे में दोस्तों जो फ़लस्तीन के राजदूत थे उनके साथ एक मंच साझा किए थे जिस पे काफ़ी बवाल हो गया, ठीक है, फिर उनको वापस बुला लिया गया है। तो उसके बारे में दोस्तों, ठीक है, ये देखिए, रावलपिंडी में हाफिज़ सईद के साथ फ़लस्तीन के राजदूत वरलाद वलीद अबू अली। तो दोस्तों भारत के विरोध के बाद इस राजदूत को बुला लिया गया है। और है दोस्तों जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं रूपाणी सरकार ने से नितिन हुए नाराज़। ये रूपाणी सरकार से नितिन हुए नाराज़ इसलिए दोस्तों क्योंकि ये सोचते हैं इनके गार्डिंग और इनके जो समर्थक हैं ये चाह रहे हैं कि ये मुख्यमंत्री बने या इन्हें कुछ बड़ा मंत्रालय दिया जाए, ठीक है। और कहा जा रहा है कि इस समय मतलब भाजपा में अंतर्विरोध चल रहा है, मनमुटाव चल रहा है। ये देख सकते हैं आप लोग, नई टाइटल और पांच कट के साथ पास होगी पद्मावती। जैसा कि आप लोग जानते हैं जो पद्मावती का विरोध था दोस्तों, जो भी करणी सेना जो भी रही होगी, ये बस एक कह सकते हैं कि वोट बैंक की राजनीति थी कि हिंदुओं की आस्थाओं को सेट न ठेस न पहुँचे। बस अब ये दोस्तों होना ही है, ठीक है, इसको कोई रोक नहीं सकता है। कहा गया कि पद्मावती की जगह पद्मावत इस फिल्म का नाम रखा जाए और ये एक शपथ देना पड़ेगा कि इसमें किसी तरह का जो सती प्रथा को बढ़ावा नहीं दिया जा रहा है, ये सब भी इसमें डाला जाएगा। और कुछ सीन दोस्तों इसके काटे जाएंगे। और, और दोस्तों आज के लिए इतना ही। और आगे हम देखते हैं जो हमारा संपादकीय है, जो एडिटोरियल, उसके बारे में हम अध्ययन करेंगे। मुश्किल चुनौतियों के समक्ष मोदी सरकार। तो आज का हमारा जो संपादकीय है ये दैनिक जागरण से लिया गया है और जो आज का हमारा टॉपिक है वो है मुश्किल चुनौतियों के समक्ष मोदी सरकार। इसे लिखा है संजय गुप्त ने। तो चलते हैं आगे। वेट। नए वर्ष के आगमन की आहट के साथ भविष्य की राजनीतिक दिशा दशा के भी कुछ संकेत मिलने से शुरू हो गए हैं। सबसे महत्वपूर्ण संकेत तत्काल तीन तलाक पर प्रस्तावित कानून से संबंधित विधेयक पर बहस के दौरान लोकसभा में मिले।
राजनीतिक कारणों से सपा, बीजद, राजद और कई अन्य दलों के साथ कांग्रेस ने इस विधेयक के कुछ प्रावधानों का विरोध तो किया, लेकिन जब मतदान की नौबत आई तो करीब करीब सभी प्रमुख विपक्षी दलों ने सरकार का साथ देने में ही अपनी भलाई समझी। स्पष्ट है कि विपक्षी दल मुस्लिम तुष्टिकरण के ठप्पे से बचना चाह रहे थे। वे ऐसा इसलिए चाह रहे थे क्योंकि उन्हें यह समझ आ गया है कि उन्होंने अपनी एक पक्षीय पंथनिरपेक्ष राजनीति से बहुसंख्यक हिंदुओं को नाराज़ करने का काम किया है। लोकसभा में तीन तलाक संबंधी विधेयक पर बहस के दौरान तृणमूल कांग्रेस के सांसद तो इतने सशंकित रहे कि उन्होंने बहस में हिस्सा तक नहीं लिया। ध्यान रहे कि बीते कुछ समय से ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल में हिंदू हितैषी नेता की छवि धारण करने के लिए तरह तरह के जतन कर रही हैं। कुछ ऐसे ही जतन अन्य क्षेत्रीय दल भी करते दिख रहे हैं। कांग्रेस ने तो मुस्लिम तुष्टिकरण की अपनी नीति से मुक्त होने का सिलसिला गुजरात चुनाव के दौरान ही शुरू कर दिया था। इसके तहत राहुल गांधी मंदिर गए और उनकी पार्टी के नेताओं ने उन्हें जनेरू जनेऊधारी हिंदू तक करार दिया। यह बात और है कि राहुल के मंदिरों का चक्कर लगाने से कांग्रेस को गुजरात में कोई खास लाभ नहीं मिला। उसे जो लाभ मिला वह हार्दिक अल्पेश जिग्नेश जैसे नेताओं के समर्थन से या फिर किसानों की नाराज़गी से। स्पष्ट है कि गुजरात के हिंदू राहुल के मंदिर मंदिर जाने से प्रभावित नहीं हुए। फिलहाल यह तय नहीं है कि कांग्रेस और तृणमूल कांग्रेस सरीखे दल मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति का किस हद तक परित्याग करेंगे, लेकिन यह तय है कि अगर वे ऐसा करते हैं तो इससे हिंदू समाज भले ही उनके प्रति आकर्षित न हो, मुस्लिम समाज अवश्य यह समझ जाएगा कि ये दल थोथे सेकुलरिज्म के नाम पर उनके साथ एक तरह का छल करते रहे हैं। कम से कम मुस्लिम समाज की महिलाएँ तो यह अच्छे से समझ ही गई हैं कि सेकुलरिज्म के नाम पर मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति करने वाले दलों की अपनी छवि बदलने की कोशिश और इस क्रम में खुद को हिंदू हितैषी दिखाने की तैयारी से भाजपा को शायद ही परेशानी हो, लेकिन इसकी भी अनदेखी नहीं की जा सकती। मोदी सरकार के लिए नया साल अनेक चुनौतियों से भरा दिख रहा है। इस चुनौती की एक झलक गुजरात चुनाव के दौरान ही देखने को मिली थी। भाजपा मुश्किल बहुमत हासिल करने में समर्थ हुई। उसे मुश्किल का सामना इसलिए करना पड़ा क्योंकि एक ओर जहाँ जातिवादी राजनीति करने वाले नेता कांग्रेस के साथ आ गए, वहीं भाजपा गुजरात के किसानों की नाराज़गी दूर करने में सक्षम नहीं हुई। कांग्रेस ने गुजरात में आरक्षण का जैसा दाव चलकर भाजपा की चुनौती को गंभीर बनाया, वैसा ही वह राजस्थान और विधानसभा चुनाव वाले अन्य राज्यों में भी चल सकती है। वह आरक्षण मांग रही जाट, गुर्जर आदि जातियों के पक्ष में खड़ी हो सकती है। दरअसल इस पर हैरत नहीं कि कांग्रेस मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति छोड़कर जातिवादी राजनीति में लिप्त हो जाए। यह तो किसी से छिपा ही नहीं है कि अधिकांश क्षेत्रीय दल जाति विशेष की ही राजनीति करते हैं। स्पष्ट है कि कांग्रेस समेत अन्य विपक्षी दलों की जातिवादी राजनीति का सामना करने में भाजपा को मुश्किल आ सकती है। जातिवादी राजनीति के साथ मोदी सरकार के लिए किसानों की समस्याएँ भी एक बड़ा मसला बन सकती हैं। भले ही केंद्र सरकार ने वर्ष 2022 तक किसानों की आय दोगुनी करने का वादा किया हो, लेकिन फिलहाल ऐसा होता दिख नहीं रहा है। खेती से लागत की भी वसूली न पा न हो पाने के चलते मोदी सरकार से किसानों की नाराज़गी बढ़ती दिख रही है। यदि इस नाराज़गी को थामा नहीं जा सका तो भाजपा की समस्याएँ बढ़ना तय हैं। यदि समस्याएँ बढ़ी तो उनका असर लो, आगामी लोकसभा चुनाव में ही भी दिखाई दे सकता है। यह ठीक है कि फ़िलहाल मोदी की लोकप्रियता के सामने अन्य कोई नेता ठहरता नहीं है, दिख रहा है। और तमाम आक्रामकता के बाद भी कांग्रेस अध्यक्ष पद पर आसीन हो चुके राहुल गांधी अभी उनसे पीछे ही नज़र आ रहे हैं। लेकिन मोदी सरकार इसकी अनदेखी नहीं कर सकती कि राहुल बात बात पर उससे घेर रहे हैं। हालाँकि वह कोई वैकल्पिक एजेंडा तय करने में सक्षम नहीं दिख रहे हैं, लेकिन उनकी आक्रामकता से कांग्रेस जन उत्साहित तो हैं ही। मोदी सरकार के सामने एक अन्य बड़ी चुनौती रोज़गार के पर्याप्त अवसरों के अभाव के रूप में खड़ी होती दिख रही है। तमाम उपायों के बावजूद रोज़गार के उतने अवसर नहीं पैदा हो पा रहे हैं जितने अपेक्षित हैं, चूँकि मोदी सरकार अब तक कि अपने कार्यकाल में रोज़गार के मोर्चे पर कुछ खास नहीं कर सकी है। इसलिए यह कहना कठिन है कि वह इस नए साल में क्या कुछ कर पाती है। अगर वह रोज़गार के पर्याप्त अवसर नहीं पैदा कर पाती है तो उसे किसानों के साथ युवाओं के असंतोष का सामना भी करना पड़ सकता है और यह कोई भी समझ सकता है कि किसी सरकार को किसानों और युवाओं की नाराज़गी कितनी महँगी पड़ सकती है। चूँकि रोज़गार का संकट राजनीतिक, आर्थिक के साथ ही एक सामाजिक चुनौती भी है, इसलिए सरकार को इस मोर्चे पर गंभीरता से ध्यान देना होगा। इसलिए और भी, क्योंकि आरक्षण की बढ़ती मांगों के पीछे कहीं ना कहीं खेती का घाटे का सौदा होना और नई नौकरियों का पर्याप्त गुंजाइश न बनना है। राजनीतिक राजनीतिक और सामाजिक क्षेत्र के अलावा आर्थिक मोर्चे पर भी कुछ गंभीर सम, समस्याएँ नज़र आ रही हैं। इनमें एक बड़ी समस्या जीएसटी के अमल के बाद घटते राजस्व की है। एक तो अभी जीएसटी को ही दुरुस्त करने की चुनौती है और दूसरे घटते निवेश की भी। राजस्व की कमी को दूर करने के लिए सरकार इस साल एक फरवरी से अंतर राज्य स्तर पर ई बिल सिस्टम लागू करने जा रही है। इसका मकसद टैक्स चोरी पर लगाम लगाना और काले धन की समानांतर अर्थव्यवस्था पर चोट करने के साथ राजस्व में वृद्धि करना भी है। इस सिस्टम को लागू करने में समस्याएँ आई तो व्यापारी मोदी सरकार के प्रति नए सिरे से नाराज़गी प्रदर्शित कर सकते हैं। यह तय है कि विपक्षी दल इस नाराज़गी को भुनाने का अवसर छोड़ने वाले नहीं हैं। अगर अंतर्राज्यीय ई बिल सिस्टम लागू करने में समस्या आई तो फिर जून सन 2018 में एक राज्य के अंदर इस सिस्टम को लागू करना और मुश्किल होगा। इसलिए और भी क्योंकि तब कई राज्य, कई राज्यों के चुनाव करीब आ जाएँगे, ऐसे में मोदी सरकार के लिए आवश्यक है कि वह राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक क्षेत्र की चुनौतियों का सामना करने के लिए कमर कस ले, क्योंकि इन चुनौतियों से पार आकर ही वह मिशन सन 2019 को आसान बना सकती है।